Hello all, welcome back to my YouTube channel Learn with Ankita. आज डे टू है current affairs का। जैसे आप जानते हैं कि मैं एक सीरीज़ चला रही हूँ, सेवन डेज़ तक मैं वो सीरीज़ चलाऊंगी। डेली मैं आपको टेन टू ट्वेंटी क्वेश्चंस दूंगी current affairs के। वो रैंडम कोई भी current affairs हो सकता है, बस वो रिसेंट का कोई न्यूज़ होगा। तो आप उस आपको उसके आंसर्स देने हैं कमेंट में। जिनको पता है उनके आप उन वो कमेंट कर सकते हैं और जिनके पास वो क्वेश्चंस नहीं है आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको पता होगा कि आप कितने अपडेटेड हैं current affairs को लेके। तो चलिए आज कुछ ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, उन्हें सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए पहला क्वेश्चन है, Najla Bouden Romdhane is the first female prime minister of which country. बोला जा रहा है कि फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर कहाँ, किस कंट्री की नजला बोडेन रोमधाने जी बनी हैं। इसका आंसर हो जाएगा answer number A, Tunisia. Tunisia में फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बना बनाया गया है किसको, नजला बोडेन रोमधाने जी को। ठीक है, अब जब हम ये कंट्री का नाम आता है टूनिशिया, तो आप कमेंट करके बताइए अगर आपको पता है कि टूनिशिया पड़ता कहाँ है। चलिए मैं तब तक बता देती हूँ टूनिशिया कहाँ पड़ता है। टूनिशिया उत्तरी अफ्रीका का एक देश है। जब हमें कोई कंट्री आती है क्वेश्चन में तो हमें उसके बारे में एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि वो पड़ता कहाँ है। तो टूनिशिया कहाँ पड़ता है, उत्तरी अफ्रीका का एक देश है। नाउ क्वेश्चन नंबर टू, प्रशासन गांव के संग, प्रशासन गांव के संग is an initiative of which Indian state या फिर यूनियन टेरिटरी। प्रशासन गांव के से संग एक इनिशिएटिव निकाला गया, एक प्रोग्राम निकाला गया है, वो किस इंडियन स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी ने निकाला है। इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, राजस्थान। अब राजस्थान आया तो राजस्थान से देख लें कि राजस्थान के सीएम कौन है, चीफ मिनिस्टर कौन है, तो आंसर हो जाएगा अशोक गहलोत जी। अशोक गहलोत जो है वो राजस्थान के सीएम है और राजस्थान का कैपिटल क्या है, जयपुर। तो यहाँ से दो इन्फॉर्मेशन और आपको मिल गई। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री, कुट्टी कट्टूर आम और एड्यूर मिर्च को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है। जीआई टैग क्या है, जीआई यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया जाता है। अब कुट्टी कट्टूर आम और एड्यूर मिर्च को जीआई टैग से सम्मानित तो किया गया है, लेकिन ये किस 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 स्टेट से है, ठीक है, ये जो दो आइटम है ये किस स्टेट से है, तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, केरला से है। ठीक है, कुट्टी कटूर आम और एड्यूर मिर्च को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है, तो ये किस स्टेट से है, ये हो जाएगा केरला से है। Now question number four, in which year UPI was launched by the NPCI in India. ठीक है, बोल रहा है कि यूपीआई कब लॉन्च हुआ था, किस ईयर में, तो इसका आंसर हो जाएगा 2016 में। अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो इलेवेंथ अप्रैल को uh, 2016 को यूपीआई लॉन्च हुआ था। यूपीआई लॉन्च किसने किया था या फिर यूपीआई का ओनर कौन है, तो हो जाएगा एनपीसीआई। अब देखिए यूपीआई होता है कि हम लोग जानते हैं, जैसे कि हम लोग जो इंस्टेंट पेमेंट करते हैं लाइक पेटीएम से, गूगल से, फ़ोन पे से या एटसेट्रा जो भी ऐप है उससे हम लोग जो यूपीआई करते हैं वो रियल टाइम इंस्टेंट पेमेंट करते हैं। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, यूनिफाइड Payment Interface. ठीक है, आपको याद रखना है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये हो गया आपका यूपीआई का फुल फॉर्म। अब जो इसे लॉन्च किया है, जो उसके ओनर है एनपीसीआई, उसका फुल फॉर्म क्या होगा? National payments corporation of India. ठीक है, यहाँ से आपको तीन इन्फॉर्मेशन मिलती है। यूपीआई का फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, इसे इसके ओनर या फिर बोल सकते हैं इसे लॉन्च किसने किया, NPCI, national payment corporation of India. Also ये आया कब? 2016 में। ठीक है, यहाँ से आपको तीन इन्फॉर्मेशन मिलती है। Now question number five, question number five में बोल रहा है मॉस्क्यूरिक्स, ठीक है, which was seen in the news in the is the first vaccine approved by W H O against which disease. बोल क्या रहा है, खबरों में रहा, अभी हाल ही में खबरों में रहा मॉस्क्यूरिक्स डब्ल्यू एच ओ द्वारा स्वीकृत पहला टीका किस बीमारी के खिलाफ है। डब्ल्यू एच ओ ने स्वीकृति दी है कि पहला टीका आया है किसी बीमारी के खिलाफ जिसका टी-, जिस टीके का नाम क्या है, मॉस्क्यूरिक्स। ये मॉस्क्यूरिक्स जो है वो एक टीके का नाम है, तो वो किस, अ, बीमारी के खिलाफ आया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, मलेरिया। देखिए थोड़ा सा आप इस तरह से याद रख सकते हैं, मॉस्क्यूरिक्स यानी कि मस्क्यूटो का एक आप भाग देख सकते हैं स्पेलिंग में, तो मॉस्क्यूटो मलेरिया, ठीक है, आप इससे जोड़ के एक तरीका है आपको बताने का, शायद आपको याद रह जाए, इसलिए मॉस्क्यूरिक्स किसके लिए आया है, मलेरिया के लिए आया है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए डब्ल्यू एच ओ की भी बात की गई है, तो डब्ल्यू एच ओ क्या है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ये कब स्टैब्लिश हुआ? 1948 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, यहाँ से आपको दो तीन खबरें मिल जाती हैं कि डब्ल्यू एच ओ क्या है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका स्टैब्लिशमेंट 1948 में हुआ। ऑल्सो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और मॉस्क्यूरिक्स एक नया टीका निकला है किस बीमारी के खिलाफ? तो मलेरिया के खिलाफ। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है वल्लीलत माधथिल माधवन नायर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पेशे से जुड़े हैं? ठीक है, बोल रहा है ये शख्सियत का नाम दिया गया है, इनका हाल ही में निधन हुआ है, तो ये किस पेशे से जुड़े हैं, किस प्रोफेशन से जुड़े हैं? आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, ब्यूरोक्रेसी से। Now question number seven, Sunil Chhetri who was in the news recently is associated with which sports? Sunil Chhetri का नाम दिया गया है, ये अभी हाल ही में न्यूज़ में थे, तो ये किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? आंसर हो जाएगा फुटबॉल। क्यों ये हाल ही में अभी न्यूज़ में आए? तो देखिए इसका भी नॉलेज होना चाहिए। इन्होंने अभी देखिए सुनील छेत्री ने हाल ही में S A A F championship में नेपाल के खिलाफ मैच में अपना सतहत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय गोल किया है। ठीक है, इन्होंने सेवेंटी सेवेंथ गोल मारा है नेपाल के खिलाफ इंटरनेशनली, इसलिए इनका न्यू, नाम न्यूज़ में आ रहा है। Now question number eight, Mount Aso, ठीक है, Mount Aso which erupted recently is located in which country? Mount Aso एक एक्टिव वोल्केनो का नाम है, ठीक है, वो हाल ही में प्रस्फुटित यानी कि इरप्ट हुआ है, तो वो किस देश में स्थित है? आंसर हो जाएगा answer number C, Japan.
Now question number nine, FATF has added which countries to its grey list recently? अब FATF क्या है और उन्होंने उसने किस कंट्री को ग्रे लिस्ट में ऐड किया है हाल ही में? तो पहले तो मैं कंट्रीज़ के नाम बता दूं, टर्की, जॉर्डन और माली, ठीक है। इसे FATF ने ग्रे लिस्ट में ऐड किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसे याद रखिएगा, ये पूछ लिया जाता है। पाकिस्तान भी अभी ग्रे लिस्ट में है, लेकिन अभी हाल ही में इसने टर्की, जॉर्डन और माली को ऐड किया, FATF ने ग्रे लिस्ट में से ऐड किया है। अब FATF क्या है और ग्रे लिस्ट क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। देखिए FATF क्या है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ये एक अंतर सरकारी निकाय है जिसे फ्रांस की राजधानी पेरिस में जी सेवन समूह के देशों द्वारा 1989 में स्थापित किया गया है। इन शॉर्ट आप ऐसे याद रख सकते हैं, FATF यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को जी सेवन ने स्थापित किया है 1989 में। जी सेवन जो समूह है उसने स्थापित किया 1989 में, ठीक है। अब इसका काम, अब काम क्या है FATF का, ठीक है, इसका काम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है या सामूहिक विनाश के हथियारों का जो प्रसार करती है जो कंट्री, ठीक है, और आतंकवाद को के वित्त पोषण पर निगाह रखना है, ठीक है, यानी कि आतंकवाद को जो फाइनेंशियली असिस्ट करती है, फाइनेंशियली हेल्प करती है जो कंट्रीज, उन पे निगाह रखना है, ठीक है। अब देखिए बोल क्या रहा है, action financial action task force को स्थापित जी समूह ने नहीं, जी समूह देशों ने किया था, कहाँ, 1989 में स्थापित किया था। इस ये इंटरनेशनल लेवल पे यानी कि सब कंट्रीज पे क्या मॉनिटर करती है जो कि मनी लॉन्ड्रिंग का काम से रिलेटेड हो या मनी लॉन्ड्रिंग का काम करते हो या आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हो या उन्हें फाइनेंस कर रहे हो, उन्हें हेल्प कर रहे हो, असिस्ट कर रहे हो, उन्हें उन उन पर निगाह रखती है, या जो विनाशकारी हथियारों के प्रचार प्रसार में जो कंट्रीज लगे हों उन पर निगाह रखती है। FATF का ये काम है, ठीक है। अब ग्रे लिस्ट क्या है जिसमें कि टर्की, जॉर्डन और माली अभी आ गए हैं, वो ग्रे लिस्ट होती क्या है? ग्रे लिस्ट क्या है में मुख्य तौर पर उन देशों को शामिल किया जाता है जिन पर संदेह होता है कि वे देश ऐसी कोई कार्यवाही नहीं कर रहे हैं जिससे आतंकवादी संगठनों और समूहों को मिलने वाले वित्त पोषण को रोका जा सके, यानी कि वो ऐसा कोई प्रिवेंशन मेजर नहीं ले रहे हैं जिससे कि आतंकवादियों को जो आतंकवादी का जो संगठन है या जो समूह है उनको रोका जा सके, या उन्हें जो फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल रही है, जो हेल्प मिल रही है उनके कंट्रीज से, उनको वो रोकने के लिए कोई भी ऐसा मेजर नहीं ले रहे हैं, इसलिए उन कंट्रीज़ को ग्रे लिस्ट में रखा जाता है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा, आप इसे एक बार रीड कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। Now moving ahead to question number ten. Question number ten क्या बोल रहा है, micro snail species named zero, Georissa ये has been discovered in which Indian state है या फिर यूनियन टेरिटरी। बोल क्या रहा है, भारत के किस राज्य केंद्र प्रशासित देश में जियोरिसा मावसमेन नामक सूक्ष्म घोंघे की प्रजाति की खोज की गई है? इसका आंसर हो जाएगा answer number C Meghalaya. Meghalaya में माइक्रो स्नेल स्पीशीज पाया गया है जिसका नाम क्या है? जीरो जियोरिसा मावसमेनेसिस नामक सूक्ष्म घोंघे की प्रजाति की खोज की गई है। Now question number eleven, eleven में क्या बोल रहा है? Which was the first series under the Amrit Mahotsav podcast. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? या, जरा याद करो कुर्बानी। अमृत महोत्सव पॉडकास्ट अभी लॉन्च किया गया है, निकाला गया है, उसकी फर्स्ट सीरीज क्या थी? फर्स्ट सीरीज निकाल दी गई है, उसका है जरा याद करो कुर्बानी। अब देखिए इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। संस्कृत मंत्री जी किशन रेड्डी, ठीक है, संस्कृत मंत्री भी हमें पता चल गया कौन है, जी किशन रेड्डी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के अंतर्गत एक अनूठी पहल करते हुए अमृत महोत्सव पॉडकास्ट को लॉन्च किया है। ठीक है, यहाँ से हमें क्या पता चला, देखिए अम-, अमृत महोत्सव पॉडकास्ट जो है आज़ादी को मनाने के लिए किया गया है और इसका फर्स्ट सीरीज बोला गया जो निकाल दिया गया है वो है ज़रा याद करो कुर्बानी। ठीक है, इससे हमें एक और इन्फॉर्मेशन मिलती है कि हमारे संस्कृत मंत्री जी कौन है, जी किशन रेड्डी जी हमारे संस्कृत मंत्री हैं। Now question number, uh, twelve, twelve बोल रहा है Venezuela introduces new currency with six fewer zeros, what is the official currency of Venezuela. Venezuela ने अपनी नई करेंसी निकाली है, ठीक है, उस करे वो उन, उस वेनेजुएला की ऑफिशियल करेंसी का नाम क्या है? आंसर हो जाएगा बॉलीवर। बॉलीवर क्या है? वेनेजुएला की official currency. Now question number thirteen, thirteen एक पॉइंट है वो मैं क्लियर कर देती हूँ क्या है। रणवीर सिंह क्या बन गए हैं? Coin switch, Kuber, coin switch Kuber के ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? रणवीर सिंह। इसके साथ साथ कॉइन डीएक्स डीसीएक्स किसे साइन किया है? अमिताभ बच्चन जी को। ठीक है, यहाँ पे दो आ, नाम आए हैं। रणवीर सिंह किसके साथ काम कर रहे हैं? कॉइन स्विच स्विच कुबेर के साथ। और कॉइन डीसीएक्स किसके साथ काम कर रहे हैं? अमिताभ बच्चन जी के साथ काम कर रहे हैं। Now question number 14, sweet revolution जो कि है एनबीएचएम, ठीक है, स्वीट रिवॉल्यूशन या कि मीठा, NBHM scheme are associated with which product? Sweet revolution NBHM योजना किस उत्पाद से संबंधित है? पहले मैं एनबीएचएम का फुल फॉर्म बता दूं, national bee keeping honey mission. अब इसी से आपको पता चल गया होगा हनी मिशन है तो किससे रिलेटेड होगा, हनी से। ठीक है, national bee keeping honey mission जिस, जिसका नाम है स्वीट रिवॉल्यूशन, ये किस प्रोडक्ट से यानी किस उत्पाद से संबंधित है? आंसर हो जाएगा answer number B honey. Now question number 16, Jaynagar Kurtha cross border rail link के संबंध में कुर्था किस देश में स्थित है? जयनगर। तो देखिए पहले ये बता दूं, जयनगर जो है वो बिहार में पड़ेगा, कुर्था कहाँ पड़ेगा? नेपाल में। क्वेश्चन ही हमारा ये है जो क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक आया है, ठीक है, उसमें कुर्था किस देश में स्थित है? तो आंसर हो जाएगा answer number A Nepal. Jaynagar Bihar में और कुर्था कहाँ? नेपाल में है। Now question number 17, which country has reported hundred of cases of infection caused by the bacteria Salmonella? किस देश में साल्मोनेला बैक्टीरिया से संक्रमण के सैकड़ों मामले सामने आए हैं? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा answer number A United States of America. America में साल्मोनेला नाम का बैक्टीरिया है उससे संक्रमण के सैकड़ों मामले सामने आए हैं। इसमें एक, इसमें प्याज, मतलब दूषित प्याज से होने वाला ये संक्रमण है, ठीक है, ये प्याज इसमें अफेक्टेड वो प्रोडक्ट है जो सामने आया है कि जिससे कि लोग अफेक्ट हो रहे हैं। Now question number 18, which country received non-harmful nano nitrogen liquid fertilizer from India to boost cultivation? बोल क्या रहा है, किस देश को खेती को बढ़ावा देने के लिए भारत से गैर हानिकारक नैनो नाइट्रोजन तरल उर्वरक प्राप्त हुआ? यानी कि कौन सा देश भारत से यानी इंडिया से, हमारी कंट्री से ये नैनो नाइट्रोजन लिक्विड फर्टिलाइजर ले रहा है? आंसर हो जाएगा बी श्रीलंका। किस लिए? खेती को बढ़ावा देने के लिए, कल्टीवेशन को बूस्ट करने के लिए। Now question number 19, which public sector unit, ठीक है, किस सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई को हाल ही में महारत्न का दर्जा दिया गया है? अभी हाल ही में कौन सा सार्वजनिक यानी कि कौन सा पब्लिक सेक्टर यूनिट को महारत्न का दर्जा दिया गया है, उपाधि दी गई है? आंसर हो जाएगा answer number A power finance corporation, PFC, power finance corporation, important question है। Now question number 20, last question हमारा आज का, और आप कमेंट करके बताएगा आपको ये सीरीज कैसी लग रही है, और आगे आपको और किसी भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो वो भी मैं आपको दे दूंगी। ऑल्सो कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस मैंने बना रखे हैं, लाइक NITI AAYOG है, और आपके कई ह्यूमन ब्लड है, विटामिन्स है, साइंस से रिलेटेड है, जीके से रिलेटेड, वो सारे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। नाउ लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, the state election commission of which state is set to conduct India's first dry run for voting through smartphone? बोल क्या रहा है, किस स्टेट में ये ड्राई रन चला है इंडिया का फर्स्ट, जिसमें कि वोट क्या किससे कर सकते हैं, स्मार्टफोन के थ्रू वोट कर सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी तेलंगाना। ठीक है, आज के 20 क्वेश्चन यहीं पे एंड होते हैं। Thank you so much, I hope आपको ये सीरीज अच्छी लग रही हो।